टोंक में कोरोना संक्रमण के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। यहां आज पांच नए कोरोना पॉजिटिव सामने आए। पीएमओ डॉक्टर नवेंद्र पाठक ने ये बताया कि कोरोना के मरीजों का आंकड़ा जिले में एक सौ चौवन हो गया है। टोंक में 17 मई से कर्फ्यू में छूट दी जा रही है और ऐसे में अब दो दिन में 10 नए मामले सामने आ गए। वहीं दूसरी ओर राहत की बात यहां पर यह भी है कि पॉजिटिव से नेगेटिव होने का आंकड़ा भी लगातार बढ़ रहा है। जिले में कुल संक्रमितों में से एक सौ सैंतीस लोग स्वस्थ हो चुके हैं और फिलहाल 12 केस एक्टिव हैं।